नमस्कार साथियों, आज हम लोग दृष्टि क्विक बुक का जो सेकंड चैप्टर है सिंधु घाटी सिंधु घाटी सभ्यता, उसको डिस्कस करेंगे। यहाँ पर इस बुक को हमें कैसे पढ़ना है, कौन से इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं, बहुत आसानी से आप कम समय में पूरी किताब रिवाइज़ कर सकते हैं और आप अगर खाली समय में हैं तो आप बैठे-बैठे अपनी पूरी बुक भी पढ़ सकते हैं। आइए शुरू करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। तो देखिए, सिकंदर के आक्रमण के पूर्व कोई सभ्यता नहीं थी, ऐसी पहली धारणा थी, लेकिन दो ऐसे पुरातत्व शास्त्री आए, दयाराम साहनी और राखालदास बनर्जी। इन्होंने हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के प्राचीन स्थलों से पुरा पुरावस्तुएं प्राप्त कर यह सिद्ध कर दिया कि सिकंदर के आक्रमण के पूर्व भी एक सभ्यता थी जो अपनी सभ्यताओं से विकसित थी। एक इंट्रो के तौर पे। तो इसका जो भौगोलिक विस्तार है पहले वो देख लेते हैं। इसका भौगोलिक विस्तार जैसे कि इसमें डायरेक्शन में बना हुआ है, आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ जो है वो नॉर्थ होगा और उसी के डायरेक्शन में अपोजिट में साउथ। तो लिखा भी है उत्तरी सीमा मांडा जो कि जम्मू कश्मीर है, जो इसकी दक्षिणी सीमा है वो महाराष्ट्र में दैमाबाद है, पूर्वी सीमा है आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश, पश्चिमी सीमा है सुतकांगेंडोर बलूचिस्तान में। इसका अगर देखें तो जो पूरब से पश्चिम विस्तार है वो लगभग 1600 किलोमीटर है और जो उत्तर से दक्षिण इसकी लंबाई है वो 1100 किलोमीटर है। तो 1100 गुणे 1600, आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं। इसकी इम्पोर्टेंट बात यह है कि कांस्य युगीन सभ्यता थी। इसका उद्भव ताम्रपाषाण काल में भारत के पश्चिमी क्षेत्र में हुआ था। तो भारत का मतलब भारतीय उपमहाद्वीप से है, जिसमें पाकिस्तान अफगानिस्तान के भी कुछ क्षेत्र थे। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं इसके लोकेशन को लेके, वो देख लेते हैं। तो जैसा कि हमने आपको इसका बताया इसके विस्तार के बारे में, लंबाई चौड़ाई, इसका एक आकार देखा जाए तो त्रिभुजाकार आकार की सिंधु घाटी सभ्यता थी और इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल इसका था। किसने सबसे पहले पता लगाया? तो चार्ल्स मैसन ने 1826 ईस्वी में सैंधव सभ्यता का पता लगाया। उनके द्वारा एक प्रकाशित पुस्तक थी 1842 में, जिसका वर्ण जिसमें इसका वर्णन मिलता है। इसके बाद आप देखेंगे दो महत्वपूर्ण खोजें 1921 और 1922 में मिलेंगी। 1921 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के तत्कालीन अध्यक्ष सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में पुरातत्वविद थे दयाराम साहनी। इन्होंने उत्खनन किया हड़प्पा का, इसका उसकी खोज की, तो इसका नाम पड़ गया हड़प्पा सभ्यता। इन्हीं के निर्देशन में राखालदास बनर्जी द्वारा 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज की गई। तो दोनों लोगों के ईयर 1921 और 1922, दयाराम साहनी हड़प्पा और राखालदास बनर्जी मोहनजोदड़ो, इन्होंने इसकी खोज की। ये इम्पोर्टेंट हो जाता है।
अब विभिन्न अध्ययनों के बाद देखा गया कि सिंधु सभ्यता में चार प्रजातियां निवास करती थीं। तो वो कौन कौन सी थीं? भूमध्य सागरीय, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, अल्पाइन और मंगोलाइड। सबसे ज़्यादा जो थे वो भूमध्य सागरीय प्रजाति के थे। आइए इसकी नगर योजना पर विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। तो ये एक नगरीय सभ्यता थी, जल निकास प्रणाली के लिए फेमस थी, सड़कें समकोण पर काटती थीं। दो भागों में इसके नगर विभक्त हुआ करते थे। तो इसमें जो प्रथम भाग था वो ऊंचे दुर्ग पर निर्मित थे, इसमें शासक वर्ग था वो, और जो दूसरा भाग था वो आवास का था, नगर या आवासीय क्षेत्र था, जहाँ से नागरिक, व्यापारी, शिल्पकार, कारीगर, श्रमिक वगैरह रहा करते थे। तो इसकी जो संरचना है उससे भी कभी कभी क्वेश्चन बनते हैं, इम्पोर्टेंट हो जाता है। नालियाँ ऊपर से ढकी होती थीं। इसमें तीन ऐसे हैं जो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, इनकी नगर योजना लगभग एक समान थी। अगर बात करें ईंटों की तो कालीबंगा और रंगपुर को छोड़कर सभी में पकी हुई ईंटों का प्रयोग हुआ है। हर घर में देखा जाए तो एक आंगन, रसोई घर, स्नानागार होता था। अधिकांश घरों में कुएं भी मिलते हैं। चारों ओर प्राचीर बनाकर किलेबंदी की गई। अब जगह जगह पे इम्पोर्टेंट क्या हो जाता है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार देखें तो ये मोहनजोदड़ो का है, और अगर हड़प्पा का देखें तो अन्नागार सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत। अगर सबसे अद्भुत निर्माण देखें तो मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार है, और अगर बात करें सबसे बड़ी इमारत तो वो है हड़प्पा की अन्नागार। घरों के दरवाजे, खिड़कियां मुख्य सड़क पर नहीं खुलते थे, ये दूसरी तरफ गलियों में खुलते थे। लेकिन लोथल एक ऐसा इसका स्थल है जो इसका अपवाद है, क्योंकि इसके दरवाजे मुख्य सड़कों की ओर खुलते थे। अब एक बार तो क्वेश्चन यही पूछ लिया गया था कि ईंटों की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई का अनुपात क्या था, तो चार अनुपाते दो अनुपाते एक, लंबाई चौड़ाई मोटाई का अनुपात। तो इस आकार की ईंटें ज़्यादा प्रचलित थी। तो कुछ हिस्से आपके नगर योजना के क्वेश्चन जो स्टेटमेंट में बनते हैं बहुत अच्छे से डिस्कस किया गया बुक में, जो आपने देखा। अलग अलग स्थलों को देखेंगे, उनके बारे में इंपॉर्टेंट बातें देखेंगे, फटाफट देखते चलेंगे आगे, फिर क्वेश्चन सेट हल करेंगे। हड़प्पा की खोज आपने देखा कि दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस में की थी। तो ये स्थित कहाँ पर है? तो रावी नदी के बाएं तट पर। ये तट का बायां दायां जरूर याद रखिएगा। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी जिले में ये स्थित है। अब इसको अर्ध औद्योगिक नगर की संज्ञा दी है स्टुअर्ट पिगट ने। इसके साथ ही एक बात पता हो कि मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा गया है। किसको? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को। अब नगर के लिए क्या था? तो नगर की रक्षा के लिए पश्चिम की ओर एक दुर्ग का निर्माण किया गया है। लंबाई चौड़ाई बहुत दी गई है इसमें। इसमें एक है माउंट एबी टीला है। तो इंपॉर्टेंट बातें ये हड़प्पा से संबंधित हैं जो आपसे छोटे छोटे करके पूछे जा सकते हैं। आइए देख लेते हैं मोहनजोदड़ो में। इसकी खोज राखाल दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस में की थी, आप पढ़े हैं। अगर स्रोतों के जरिए पता किया गया जिससे पता चलता है तो इसकी जो शासन व्यवस्था थी वो राजतंत्रात्मक न होकर के जनतंत्रात्मक थी।
यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट क्या है तो बृहद स्नानागार, ये मोहनजोदड़ो की सबसे फेमस बिल्डिंग है। अब आगे इसमें और क्या प्रमुख बातें थीं तो तांबा और टिन को मिला करके कांसे का निर्माण करते थे, क्योंकि कांसे की एक नर्तकी की मूर्ति पाई गई है जो लॉस्ट वैक्स मेथड से बनाई गई। अगला देख लेते हैं चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो की खोज अर्नेस्ट मैके ने की। अब अर्नेस्ट मैके इसका इससे की प्रमुख बातें क्या हैं तो उन्नीस सौ चौंतीस में इसकी खोज हुई है। तो देखिए अगर खोज की बात करें तो चौंतीस में खोज एन गोपाल मजूमदार ने की, लेकिन उत्खनन जो कराया गया वो अर्नेस्ट मैके द्वारा। तो मेनली आप उत्खननकर्ता का नाम ध्यान में रखें, हाँ जिनके खोजकर्ता भी अलग हैं उनको थोड़ा सा एक अलग से मार्क कर सकते हैं। चन्हूदड़ो इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? एकमात्र पुरास्थल है जहाँ से वक्राकार ईंटें मिली है। ठीक है, दूसरी बात क्या है, किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है यहाँ पर। और हाँ, चन्हूदड़ो से पूर्वोत्तर हड़प्पाकालीन संस्कृति जिसको झूकर जहांगर संस्कृति कहते हैं उसके अवशेष मिले हैं। तो तीन बातें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। यहाँ से प्राप्त पद जो वस्तुएं मिली हैं उनसे पता चलता है कि ये एक औद्योगिक केंद्र था। तो उस समय मणिकारी, मुहर बनाने, भार माप के बटखरे बनाने का काम होता था यहाँ पे। तो जैसा कि मनका बनाने का कारखाना, भट्टी की खोज यहाँ पर अर्नेस्ट मैके ने की है। तो चन्हूदड़ो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हम लोग जल्दी ज़्यादातर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, लोथल के बारे में जानते हैं, कालीबंगा के बारे में, तो चन्हूदड़ो को भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं लोथल। अब देखिए लोथल की खोज जो है डॉक्टर एस आर राव ने उन्नीस सौ पचपन में करी। यहाँ पे खोजकर्ता का नाम एक बार माइंड में रखेंगे तो कभी अगर मिलाने को आ जाता है कर लेंगे। लोथल है कहाँ? गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में। किस नदी के किनारे है? तो भोगवा नदी के तट पर। इसकी सबसे खास बात यह है कि एक प्रमुख बंदरगाह था और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि दो भागों में न बांटकर एक ही रक्षा प्राचीर से पूरे नगर को दुर्गीकृत किया गया था। तो चूंकि बंदरगाह था तो विदेशों से यहाँ व्यापार होता था पश्चिम एशिया से, तो इसलिए लोथल इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसका नदी तट खोजकर्ता और नगर की संरचना थोड़ा ध्यान रखें। राखीगढ़ी देख लेते हैं कहाँ स्थित है, हरियाणा के हिसार जिले में है और यहाँ से अन्नागार और रक्षा प्राचीर के साक्ष्य मिले हैं। अभी ये ग्लोबल हेरिटेज फंड ने एशिया के दस विरासत स्थलों को सूची में शामिल किया है जिनके नष्ट हो जाने का खतरा है, उसमें ये राखीगढ़ी भी है। ठीक है, आगे चलते हैं कालीबंगा को देखते हैं। देखिए कालीबंगा की जो खोज है उन्नीस सौ इक्यावन में अमलानंद घोष द्वारा की गई, लेकिन अब खुदाई किसने करवाई दस साल बाद उन्नीस सौ इकसठ में? बीबी लाल और बी के थापर, इनका नाम याद रखना है। बीबी लाल और बी के थापर के निर्देशन में खुदाई कराई गई। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले।
और यहाँ के भवनों का निर्माण कच्ची ईंटों द्वारा हुआ है। अलंकृत ईंटें भी मिलती हैं। और हाँ, जो अंत्येष्टि संस्कार होता था तो तीनों विधियों का यहाँ पर मिलता है, जिसमें पूर्ण समाधिकरण है, आंशिक समाधिकरण है, दाह संस्कार है, तो वो कालीबंगा से मिलता है। तो कालीबंगा कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान के गंगानगर में घग्गर नदी के बाएं तट पर। लोकेशन की एक लाइन है, राजस्थान में है, घग्गर नदी के बाएं तट पर। ठीक है, आइए देखते हैं बनावली। हरियाणा का ये फतेहाबाद जिले का एक स्थल है। आर एस बिष्ट इसके खोज करता है। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी खोज की थी। इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, देखिए इधर आपका दिया हुआ है कि जो बनावली है इसमें कालीबंगा की तरह हड़प्पा पूर्व हड़प्पाकालीन जो झोकर झाकर संस्कृति आपने अभी पढ़ा था उसके अवशेष यहाँ पर भी मिलते हैं। ठीक है, एक इम्पॉर्टेंट बात ये हो जाती है, चूँकि सिंधु सभ्यता का मतलब हो जाता है जल निकास प्रणाली बहुत उत्तम होना, लेकिन यहाँ पर ना जल निकास प्रणाली का थोड़ा अभाव दिखता है। मिट्टी का बना हल यहाँ से मिला है बनावली से, मिट्टी का बना हल बनावली से। अधिक मात्रा में यहाँ जौ मिलता है। अगला देख लेते हैं धौलावीरा। धौलावीरा क्या है इसमें इम्पोर्टेंट, तो गुजरात के कच्छ जिले में है। खोजकर्ता कौन है? उन्नीस सौ सड़सठ में जेपी जोशी ने की। सिंधु लिपि के दस बड़े चिन्हों से निर्मित शिलालेख यहाँ से मिला है। ये देखिए धौलावीरा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अभी तो ये करंट में रहा है, तो धौलावीरा तो बहुत आपको ध्यान से ही पढ़ना है। तो जो सैंधो लिपि मिली है वो धौलावीरा से मिली है, निर्मित जो शिलालेख है। यहाँ के निवासी जल संरक्षण की तकनीक से परिचित थे। तो सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि जो वाटर कंजर्वेशन की टेक्निक है वो धौलावीरा से मिलती है। तीन भागों में विभाजित था ये नगर, दुर्ग, मध्यम और निचला नगर। और धौलावीरा से ही एकमात्र स्टेडियम खेल के मैदान का साक्ष्य मिला है। तो कहाँ है, कौन खोज करता है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, ये कुछ सैंधव स्थलों से प्राप्त अवशेष और वस्तुएं हैं, इनको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। थोड़ा थोड़ा जो बहुत सारी चीज़ें तो नहीं, जो इंपॉर्टेंट है उनको देख लेते हैं। तो स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा जिसे उर्वरता की देवी की संज्ञा दी गई है, अन्नागार, स्वास्तिक चक्र के साक्ष्य ये हड़प्पा से मिले। ठीक है, और भी चीज़ें आप इसमें पढ़ सकते हैं। मोहनजोदड़ो से क्या मिला है? बृहद स्नानागार, मातृदेवी की मूर्ति, कांसे की नर्तकी की मूर्ति, राजमुद्रांक, मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति मोहनजोदड़ो से मिली है। चन्हूदड़ो से क्या चीज़ें मिली हैं? वक्राकार ईंटें, कंघा, लिपस्टिक। कालीबंगा, तो कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य, कांच व मिट्टी की चूड़ियाँ। लोथल से क्या मिला है? बंदरगाह, धान, बाजरे के साक्ष्य, फारस की मुहर, तीन युगल समाधियाँ, तांबे का कुत्ता, छोटा दिशा मापक यंत्र, ये लोथल से मिले। भाई वहाँ से व्यापार वगैरह होता था तो दिशा मापक यंत्र वहाँ मिलेंगे ना। सुरकोटदा से क्या मिली? तो घोड़े की अस्थियाँ मिली हैं।
बनावली हल्की आकृति वाले मिट्टी के खिलौने मिले हैं, जौ मिले हैं, तांबे के बाणाग्र मिले हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हो जाती। थोड़ा सा समाज की बात करें तो समाज संभवतः मातृसत्तात्मक था। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें जो है उनको अलग से देख लेते हैं। चन्हूदड़ों से लिपस्टिक के साक्ष्य मिले हैं। सिंधु सभ्यता के लोग सूती व ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्रों का प्रयोग करते थे। शाकाहारी मांसाहारी दोनों प्रकार का भोजन करते थे। खेल में चौपड़ पासा खेलते थे। जो धातु निर्माण, मापतौल प्रणाली प्रणाली, ग्रह नक्षत्र, मौसम विज्ञान इत्यादि की जानकारी रखते थे। युद्ध प्रिय कम, शांति प्रिय ज़्यादा थे। दास प्रथा को स्वीकार किया जा सकता है कि उस समय दास प्रथा थी। राजनीतिक जीवन कैसा था? तो देखिए, व्यापार वाणिज्य की ओर इनका आकर्षण था। वणिक व्यापारी वर्ग की भूमिका महत्वपूर्ण समझ में आती है। और जो शासन समझ में आता है मोहनजोदड़ो का, वो राजतंत्रात्मक न होकर के जनतंत्रात्मक ज़्यादा लगता है। तो ऐसा व्हीलर के अनुसार है। आर्थिक जीवन की बात करें, देखिए आर्थिक जीवन में मिस्र, मेसोपोटामिया, मध्य एशिया से भी व्यापार होता था। जो बंदरगाह थे वो कौन कौन से थे ये पूछे जाते हैं। तो लोथल, रंगपुर, सुरकोटदा, प्रभास पाटन, ये सैंधव सभ्यता के प्रमुख बंदरगाह थे। हड़प्पा सभ्यता की माप की दशमलव प्रणाली तथा माप तौल की इकाई सोलह के गुणक में होती थी। इस सभ्यता के लोग गेहूं, जौ, राई, मटर, तिल, सरसों, कपास आदि की खेती किया करते थे। सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय जो है वो सैंधव सभ्यता वासियों को ही दिया जाता है। इसमें इनका नाम मिलता है सिंडन। ठीक है, तो अभी एक शॉर्ट में थोड़ा सा यहाँ और देख लेते हैं कि अगर आपको देखना है कि किन कौन इनके खोज करता थे तो एक इसमें टेबल दी हुई है सबकी, जो हमने पढ़ा है वो एक्चुअली उसी का शॉर्ट में है ये। हड़प्पा किस नदी के किनारे है, उसकी खोजकर्ता कौन है, इसका वर्तमान स्थिति क्या है, तो ऐसे दिया हुआ है। इसको थोड़ा सा आप पॉज करके अच्छे से पढ़ सकते हैं, जो बहुत ही आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। ठीक है, ये हमने पढ़ा हुआ है इसलिए मैं इसको रिपीट रिपीट नहीं कर रहा। हड़प्पाई लिपि देख लेते हैं। तो हड़प्पाई लिपि में लगभग चौंसठ मूल चिन्ह हैं। ये सेल खड़ी की आयताकार मोहरे तांबों की गुटकाओं आदि पर मिलते हैं। इसका सबसे पुराना पुराना नमूना वगैरह मिला था, इसको हम लोग बहुत डिटेल में नहीं जाते हैं। इसकी लिपि पिक्टोग्राफ अर्थात चित्रात्मक थी, जो दाईं ओर दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी। इस पद्धति को बुस्ट्रोफेडन कहा गया है। ज़्यादातर चित्र यू आकार तथा मछली के प्राप्त हुए। ठीक है, तो हड़प्पाई लिपि से क्वेश्चन कभी भी पूछे जा सकते हैं, जिससे कि आप पढ़ सकते हैं। हमने सामाजिक जीवन के बारे में पढ़ लिया है। <clears throat> अभी हम लोग सिंडन के बारे में पढ़ रहे थे, कपास, तो सिंडन से परिचित थे ये। फलों में क्या था, सब्जियों में तो तरबूज, खरबूज, नारियल, अनार, नींबू, केला, इन सबसे इनका परिचय था। गेहूं जो इनके प्रमुख खाद्यान्न थे। पशुपालन का विकास हुआ था।
और गुजरात के निवासी हाथी पालते थे, इस बात के प्रमाण मिलते हैं। धार्मिक जीवन में क्या था इनके? देखिए, कालीबंगा से प्राप्त अग्निकुंड के साक्ष्य के आधार पर कहा जा सकता है कि अग्नि तथा स्वास्तिक आदि की पूजा की जाती थी। अब चूंकि स्वास्तिक और चक्र सूर्य पूजा के प्रतीक थे, इसलिए माना जा सकता है कि सूर्य पूजा भी होती थी। पुनर्जन्म में इनका विश्वास था, ऐसा प्रमाण मिलता है। मूर्ति पूजा का आरंभ अगर देखा जाए तो संभवतः सैन्य सभ्यता से ही होता है, क्योंकि कई मूर्तियां मिली हैं। हड़प्पा से प्राप्त एक मृण मूर्ति के गर्भ से एक पौधा निकला दिखाया गया है, जिसे उर्वरता की देवी का प्रतीक माना गया है। अब इतनी अच्छी सभ्यता थी, इसके पतन के क्या कारण थे? तो पतन के कारण तो बहुत सारे हैं, लेकिन कौन किसको क्या मानता है थोड़ा इससे कभी कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाह्य एवं आर्यों के आक्रमण को अगर देखा जाए, कारण माना जाए, तो ऐसा मानने वाले हैं गार्डन चाइल्ड एवं व्हीलर। जबकि बाढ़ को कारण मानते हैं जॉन मार्शल, अर्नेस्ट मैके और एस आर राव, जो आपने देखा कई खोज करता रहे हैं कि बाढ़ को उन्होंने कारण माना है। इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जलवायु परिवर्तन को भी एक ने कारण माना है, वो है आर एल स्टेन और अमलानंद घोष। इसी तरीके से जलप्लावन को माने हैं एम आर साहनी, प्रशासनिक शिथिलता को माना है जॉन मार्शल ने, और प्राकृतिक आपदा, मलेरिया, महामारी जैसी इनको माना है कैनेडी ने। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। सैंधव सभ्यता की देन क्या रही? तो देखिए, दशमलव पद्धति पर आधारित मापतौल प्रणाली, नगर नियोजन, योग का प्रचलन, स्वास्तिक चक्र, इक्का गाड़ी, बैलगाड़ी, अग्नि पूजा, ये प्रमुख जो नगरीय जीवन के क्षेत्र में वो सभी सैंधव सभ्यता से प्राप्त होते हैं। आइए देख लेते हैं इस बुक में क्या क्या क्वेश्चंस दिए गए हैं, उनके क्या आंसर हैं, फटाफट रिवाइज कर लेते हैं, थोड़ा अच्छे से आपकी समझ बनती है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? तो देखिए ऑप्शंस हैं आपके चन्हूदड़ो, कोट दीजी, सोहगौरा और देसलपुर। तो इसमें जो आपका सही होगा वो होगा सी, सोहगौरा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, <clears throat> सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सत्य है? पहला है, यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी, यद्यपि इसमें धार्मिक तत्व उपस्थित थे पर वे वर्चस्वशाली नहीं थे। उस काल में भारत में कपास से वस्त्र बनाए जाते थे। तो दो ऑप्शन हैं इसमें, ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक और न ही दो। दूसरे का ऑप्शन होगा सी, एक और दो, ये दोनों कैसे हैं? सत्य हैं, क्योंकि इसमें लौकिक सभ्यता थी, धार्मिक तत्व उपस्थित थे, वर्चस्व इनमें नहीं था। कपास के आपने पढ़ा कि बनाए ही जाते थे, सिंडन से परिचित थे।
आइए तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें क्या स्टेटमेंट बेस्ड है। निम्नलिखित में से कौन सा से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण है? मतलब वो कौन सी बातें हैं जो सिंधु सभ्यता को रिप्रेजेंट करती हैं। इसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है आपका, उनके विशाल महल और मंदिर होते थे। दूसरा, वे देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे। देखिए हमने पूरा चैप्टर पढ़ा लेकिन कहीं महल और मंदिर के प्रमाण नहीं मिले। और जो तीसरा है कि घोड़ों के थोड़े थोड़े बहुत सुरकोटदा में पाए गए हैं, लेकिन रथों वगैरह का तो ऐसा नहीं मिलता है। हाँ, देवी देवताओं की मूर्तियों की पूजा मिलती है। तो इसमें अगर हम लोग सही बात करें तो आपका होना चाहिए तीसरे का बी, केवल दो आंसर आपका इसमें सही होगा। ठीक है, आइए देखते हैं फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चंस क्या हैं। निम्नलिखित में से पशुओं में से किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई गई मोहरों तथा टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण नहीं हुआ है? देखिए जो मोहरें पाई गई हैं उसमें कई जानवर हैं। अब इसमें गाय, हाथी, गैंडा, बाघ। देखिए हाथी, गैंडा, बाघ के तो प्रमाण मिले, लेकिन गाय का प्रमाण इसमें नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा ए, गाय। <clears throat> पांचवा है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? कौन से उत्खनन करता नहीं है? R D Banerjee, K N Dikshit, M S Vats और वी ए स्मिथ। तो थोड़ा सा फैक्चुअल टाइप का क्वेश्चन है, बीपीएससी ने पूछा हुआ है, इसका सही आंसर होगा वी ए स्मिथ। आइए सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? इंपॉर्टेंट है। सिकंदरिया, लोथल, महास्थानगढ़, नागपट्टनम। मुझे लगता है इससे आसान तो कुछ होगा नहीं। इसमें सिक्स का आंसर होगा बी, और ऐसे क्वेश्चन आप बिल्कुल जल्दबाजी में गलत नहीं करेंगे। सेवेंथ है, वह हड़प्पाकालीन नगर जिसका प्रतिनिधित्व लो, लोथल का पुरातत्व स्थल करता है, किस नदी पर स्थित था? तो आप बताइए लोथल का, लोथल किस नदी के किनारे था? नर्मदा, माही, भोगवा, भीमा। इसका सही आंसर है बी सेवन का सी ऑप्शन, भोगवा। ठीक है, इसका भोगवा होगा। आठवां देखते हैं, एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? आलमगीरपुर, धौलावीरा, कालीबंगा, लोथल। तो अभी हमने पढ़ते हुए ध्यान से पढ़ा था कि जो जल प्रबंधन की तकनीक है वो सबसे अच्छी धौलावीरा में है। इसका सही आंसर होगा बी, धौलावीरा। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिन नदियों के तट पर बसी थी वे कौन सी नदी थी? <clears throat> सिंधु, चिनाब, झेलम, गंगा। तो कई नदियों के किनारे पाए गए स्थल, तो उनमें से कौन कौन सी प्रमुख नदियां थीं वो हमें देखने हैं इसमें। तो ऑप्शंस हैं ऐसे, इनमें से एक भी हो सकता है कि तो देखिए इसमें गंगा के किनारे कोई स्थल नहीं मिले, ठीक है, तो चार को तो हटा दीजिए, बचता है कौन सा? सिंधु के नहीं मिले मिले हैं, चिनाब भी मिला है, झेलम भी मिला है, तो एक दो तीन और सही आपका ऑप्शन मिल जाता है नाइन्थ में बी, यही आपका राइट आंसर। आइए टेंथ क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य थी क्योंकि क्या कारण था कि ये गैर आर्य थी? वह नगरीय सभ्यता थी, उसकी अपनी लिपि थी, उसकी खतिहर अर्थव्यवस्था थी, उसका विस्तार नर्मदा घाटी तक था। तो देखिए इसका सही आंसर होगा टेन का ए, नगरीय सभ्यता थी, इसीलिए वह गैर आर्य मानी जाती है। आर्य ग्रामीण सभ्यता से संबंधित थे।
इलेवन देखते हैं, हड़प्पा संस्कृति के ह्रास के लिए विभिन्न कारण सुझाए गए हैं। नीचे दिए गए कारणों पर विचार कीजिए, उनमें से क्षीणतम कारण को इंगित कीजिए जो सबसे छोटा कारण माना जा सकता है। तो देखिए आपके दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक तो ग्यारह है, फर्स्ट है लगातार प्राकृतिक रूप से बाढ़ से आने की घटनाएं होती रहीं। दूसरा, मृदा की लवणता की वृद्धि से उर्वरता घटती गई। तीसरा, भूकंप के कारण सिंधु के मार्ग में परिवर्तन हुआ जिससे आप्लावन हुआ। और चौथा है, आर्यों ने आक्रमण कर हड़प्पा संस्कृति को नष्ट कर दिया। देखिए जो ये चौथा ऑप्शन है ना, उसके प्रमाण थोड़े कम मिलते हैं कि ऐसा कोई युद्ध हुआ, ऐसा कुछ हुआ, तो थोड़ा ये क्षीणतम सबसे कम जो कारण माना जा सकता है उसे ये माना जा सकता है। तो आपका आंसर होगा डी। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं, हड़प्पा स्थलों में व्यापक रूप से अनाज का पाया जाना यह इंगित करता है कि हड़प्पावासी अपने खेतों में हल चलाते थे, हड़प्पावासी अपने खेतों में बीजों की छिटका बुआई करते थे, हड़प्पा स्थलों में कृषि का व्यापक प्रचलन था, हड़प्पा काल में खाद्यान्न जैसी थोक मदों में व्यापार सुस्थापित था। तो आपको बताना है कि कौन सी बात व्यापक रूप से अनाज का पाया जाना यह इंगित करता है। तो इसका देखिए थोड़ा सा डाउट हो सकता है, लेकिन इसमें सी जो है वो थोड़ा सा सही आंसर माना गया था सी ए पी एफ में। तो हड़प्पा सभ्यता में कृषि का व्यापक प्रचलन था, इस बात के प्रमाण माना जा सकता है। आपका तेरहवां क्वेश्चन होगा, परिपक्व हड़प्पा शिल्प की प्रमुख विशेषता के रूप में मनका बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य नहीं है? परिपक्व हड़प्पा शिल्प की प्रमुख विशेषता के रूप में मनका बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य नहीं है? तो इसके ऑप्शंस हैं आपके सामने दिए हुए हैं, इसका मैं आपको सही आंसर बता देता हूँ। तो इसमें जो डी है, बनावली में संरचना में बहुत सारे मनके परिष्कृत, अर्ध परिष्कृत, अपरिष्कृत दशाओं में प्राप्त हुए हैं, तो ये गलत है। तो इसको आप इसका सही आंसर होगा तेरह का डी। फोर्टीन देख लेते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? सही बताने हैं, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। एक है, शिल्प तथ्यों में असाधारण एकरूपता पाई जाती है, जैसा कि मिट्टी के बर्तनों, मुहर, ईंट और तौल से सुस्पष्ट है। बाद के हड़प्पा स्थलों में भी उस निर्माण तकनीक को उपयोग में लिया गया है जो परिपक्व हड़प्पा स्थलों में प्रयुक्त की गई थी। तो पहला दूसरा दिया गया है, इसमें कौन सा सही है? तो फोर्टीन का सही आंसर होगा पहला केवल एक, दूसरा इसमें गलत है। ठीक है, आंसर हो जाएगा ए। पंद्रह देखते हैं, हड़प्पा संस्कृति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? गलत बताना है। तो यह उपमहाद्वीप के प्रारंभिक नगरों की साक्षी रही, तो मुझे लगता है कि ये तो सही है।
दूसरा है, इसमें दाईं ओर से बाईं ओर की लिखी जाने वाली लिपि के प्रथम उपयोग का संकेत मिलता है। आपने पढ़ा है कि बुस्ट्रोफेडन है, ये भी सही है, तो आपका ये दो तो इसमें सही हो गया। बाकी दो ऑप्शंस जो हैं उनको देख लेते हैं, क्या है, उन्हीं में उत्तर हो सकता है। इनमें मूर्ति बनाने की कला के एक माध्यम के रूप में लौह के सबसे आरंभिक ज्ञात के उपयोग का प्रमाण। देखिए लौह का तो नहीं मिलता है सिंधु सभ्यता में, ठीक है, तो ये तो आप यहाँ पे इसका आंसर आपको ऐसे ही मिल जाता है कि ये गलत है। इसमें मूर्ति बनाने की कला के एक माध्यम के रूप में पत्थर के सबसे आरंभिक ज्ञात उपयोग का प्रमाण मिलता है, तो ये बहुत हद तक माना जा सकता है। तो आपका सही आंसर हो गया सी, यही आपका गलत है। आइए सिक्सटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका मैच द फॉलोइंग का एक है, मिलाना है। हड़प्पा स्थल है, उनके आधुनिक नाम क्या है। तो एक तरफ धौलावीरा, राखीगढ़ी, भिड़राना, भोगावो, दूसरी तरफ है सौराष्ट्र, हिसार, कादिर टापू और हरियाणा। तो इसको आइए मिला लेते हैं। इसका देखिए जो इसमें धौलावीरा है ना, वो होगा कादिर टापू द्वीप, तो धौलावीरा को कादिर टापू द्वीप से मिला देते हैं थ्री। इसके बाद <clears throat> बी में जो राखी गढ़ी है, राखी गढ़ी है हिसार हरियाणा में, तो इसका तो सही मैच हुआ है। भिड़राना जो है वो होगा आपका, ये भी हरियाणा का स्थल है, तो इसको हरियाणा में मैच करा देते हैं। राखी गढ़ी तो हिसार में ही है, तो इसलिए उसको वहाँ पे। भोगावो जो नदी है, भोगवा नदी, भोगावो जो स्थल है वो कहाँ पर है, तो एक ही बचता है सौराष्ट्र। तो इसका मतलब हुआ आपका आंसर हुआ तीन दो चार एक, तीन दो चार एक, तो सी आपका सही आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट चलते हैं। सत्रहवां, हड़प्पा स्थल कोट दीजी उस सभ्यता के निम्नलिखित में से किस प्रमुख स्थल के समीप है। अब देखिए अगर आपने मैप देखा होगा तो बहुत आसानी से आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा उसके नज़दीक है। तो इसका आप मैप पर ज़रूर देखिएगा, इसका सही आंसर होगा मेलुहा, माफ़ कीजिएगा मोहनजोदड़ो, बी मोहनजोदड़ो के पास में है कोट दीजी। एटीन आपका सही आंसर, एटीन क्वेश्चन है, सिंधु घाटी हड़प्पा के लिए मेसोपोटामियाई रिकॉर्डों में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? दिलमून, मेलुहा, मेगन, फैलका। तो इसका सही आंसर होगा मेलुहा। तो इस तरीके से हमने आज सेकंड चैप्टर पूरा देख लिया, बहुत अच्छे से इसको समझ लिया, इसमें क्या क्या पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट है, इसको आप बुक से लेकर के इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं, रिवाइज़ कर सकते हैं, इन चीज़ों को अंडरलाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए गुड बाय।